Dear students, welcome to my YouTube channel. आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सभी अच्छे होंगे। तो आइए मैं आज आपको बताने वाला हूं RCC Drawing में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। कई लोगों का कमेंट्स आता था कि सर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दीजिए और जो क्वेश्चन पेपर का पैटर्न है उसके बारे में बता दीजिए। तो आज मैं आपको पैटर्न भी बताने वाला हूं कि आपके एग्जाम्स में किस टाइप से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और कितने क्वेश्चंस होंगे, इस पे पूरे डिटेल में मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो में अंत तक बने रहेंगे और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे तथा बेल आइकन को प्रेस कर देंगे, जिससे आने वाले किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे और जितना अधिक से अधिक हो सके चैनल को शेयर करेंगे। तो आइए हम लोग फटाफट स्टार्ट करेंगे जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि प्रीवियस ईयर अभी आपका हुआ नहीं है, केवल स्पेशल जो RCC Drawing है उसका, लेकिन मैं क्वेश्चंस लेके आया हूं और पैटर्न लेके आया हूं कि किस पैटर्न पे आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपके एग्जाम्स में, कितने क्वेश्चंस होंगे। कई लोगों का क्वेश्चंस ये रहता था कि सर drawing कितनी पूछी जाएगी, मैं उसके बारे में भी डिटेल में चर्चा करने वाला हूँ कितनी drawing आपसे एग्जाम में आपके पूछी जाएगी और आपको कितने उस तरीके से करने होंगे। तो पूरे पैटर्न को मैं आपको दिखाऊंगा भी, बताऊंगा भी और साथ में उसको कुछ हिंट भी दूंगा कि उस क्वेश्चंस को आप कैसे सॉल्व करेंगे। हालांकि वीडियोस देख के आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन फिर भी मैं बताऊंगा कि क्वेश्चंस को कैसे आपको सॉल्व करना है और उसमें क्या-क्या हिंट्स होंगे, मैं उसके बारे में भी आपको डिटेल में बताऊंगा। तो आइए चलते हैं, फटाफट स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताता हूं उसकी जो पैटर्न है उसको और साथ ही में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है मैं उसको भी बताऊंगा। तो आइए चलते हैं। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये आपको मैंने एक पेपर दिखाया है RCC Drawing का, जो मॉडल पेपर की तरह है और बिल्कुल जो आपका पैटर्न होने वाला है बिल्कुल इसी तरीके का होने वाला है। ये RCC Drawing का 50 नंबर का क्वेश्चन पेपर होगा जो 3 घंटे का होगा। मैं इस पर थोड़ा सा डिस्कस पहले कर देता हूं, उसके बाद से मैं आपको क्वेश्चंस के बारे में बताऊंगा। पहला क्वेश्चन है आपका one way slab. One way slab का प्लान और एल सेक्शन खींचना है, जो क्वेश्चन कितने का है, 10 मार्क का है, 10 मार्क्स का है। उसके बाद ऑप्शन में इसी को दिया है, आर करके दिया है, आर करके दिया गया है कि ये सिंगली रिइंफोर्स्ड beam को भी आप ड्रॉ कर सकते हैं। उसके बाद आपका दूसरा क्वेश्चन है ये rcc वर्गाकार स्तंभ यानी कि rcc स्क्वायर कॉलम जो होता है उसकी drawing आपको बनाना है। उसमें क्या करना है, प्लान और सेक्शनल एलिवेशन बनाना है। आप वीडियो देखेंगे, वीडियो में क्लियर हो जाएगा। हालांकि डेटा दिया गया है, मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो देखेंगे, वीडियो में क्लियर हो जाएंगी सारी चीजें कि कैसे प्लान और सेक्शनल एलिवेशन बनाना है। वीडियो बिल्कुल क्लियर आपको समझ में आएगी और आपको पूरी drawing भी समझ में आ जाएगी।
ये पहला क्वेश्चन हो गया जिसका ऑप्शन में एक है, चाहे इसको कीजिए चाहे इसको कीजिए, दोनों में से एक कर सकते हैं। उसके बाद ये जो आपका दूसरा क्वेश्चन है rcc स्क्वायर कॉलम की, इसको आप कर सकते हैं। उसके बाद मैं पीछे आता हूं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन आपका है, और ध्यान दे एक चीज और, यहाँ पे जो आपका दूसरा क्वेश्चन है ये 15 मार्क्स का है। मीन्स जो क्वेश्चन थोड़ा सा टफ होगा वो अधिक मार्क का हो सकता है। पहला क्वेश्चन 10 मार्क का, दूसरा क्वेश्चन हो गया आपका 15 मार्क्स का। तीसरा क्वेश्चन आपका है RCC cantilever retaining wall. Cantilever क्या करना है, retaining वाल तीसरे क्वेश्चन में आपको ड्रॉ करना है। ये क्वेश्चन आपका 10 नंबर का है, आपको दिखाई दे रहा है, जिसमें सारी डेटा दिए गए हैं। उसके बाद चौथा क्वेश्चन है आपका एक ओवरहेड जो इंटेज टाइप टैंक होता है उसकी drawing बनानी है। अगर कहीं भी टंकी की बात आए, टैंक आ जाए, तो चाहे ओवरहेड वाटर टैंक हो, चाहे इंटेज टाइप हो, चाहे वाटर टैंक हो, कुछ भी पूछे, मैंने आपको drawing में जो drawing बताई है वही सारी चीजें हैं, क्योंकि वही इंटेज टाइप भी है। अगर केवल ओवरहेड वाटर टैंक के बारे में पूछता है तो भी वो वही है आपकी। उसके बाद दूसरा देख रहे हैं क्वेश्चन, दूसरे क्वेश्चन और में दिया है, या तो इसको कीजिए या फिर इसको कीजिए, दोनों में एक ही काम करना है। क्वेश्चन बस दूसरे तरीके से पूछा है, मैंने अभी आपको बताया था। यहाँ पे ओवरहेड टैंक पूछ दिया है और यहाँ पे इंटेज टाइप ओवरहेड टैंक पूछ दिया है। दोस्तों दोनों एक ही चीज होती है, सेम होता है। अब देखिए क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूं। एक सिरोपर टंकी का सम्मुख दर्शन एलिवेशन खींचकर उसके विभिन्न अवयव दिखाइए। मैंने आपको क्वेश्चन में दिखाया भी था, टॉप डोम होता है, बॉटम डोम होता है, जो आपकी सर्कुलर beam होती है उसको भी मैंने दिखाया है, जो स्पैन होता है उसको भी मैंने दिखाया है, कॉलम्स बीम्स की थिकनेस भी दिखाई, वो सारी चीजों को दिखा दी नहीं है। सेम वही अथवा में करके भी पूछा है, एक प्रबलित सीमेंट कंक्रीट सिरोपर टंकी में रिंग beam तल गुंबद यानी कि जो बॉटम आपका डोम होता है, दीवार और जितनी वाल है, शीर्ष गुंबद यानी कि टॉप डोम, इन सब का संयुक्त प्रबलन का चित्र बनाइए। अब प्रबलन का चित्र आपसे पूछा है तो reinforcement वाले क्वेश्चंस को आपको करना होगा, जो reinforcement वाला है उसको आपको दिखाना होगा। इन दोनों में थोड़ा सा फर्क क्या है कि इसमें एलिवेशन पूछा है तो एलिवेशन के लिए आपको वो drawing बनानी है जिसमें मैंने आपको पूरा दिखाया है, हालांकि मैं अभी बता रहा हूं। लेकिन अगर प्रबलन वाली बात कर दे तो जो मैंने दूसरी drawing बताई है reinforcement के लिए ओवरहेड वाटर टैंक में, आपको दो वीडियो मिलेंगे। पहला वीडियो आपका मिलेगा, पहला वीडियो आपका मिलेगा जो आ, वो होगा ओवरहेड वाटर टैंक का, ओवरहेड वाटर टैंक का मिलेगा। और जो दूसरा वीडियो आपका होगा वो होगा reinforcement का, ओवरहेड वाटर टैंक में जो reinforcement होता है उसकी drawing आपको मिलेगी। तो अगर इस तरीके से प्रबलन का चित्र पूछा है तो reinforcement वाली drawing आपको बनानी है। और यदि पूछा है आपसे ओवरहेड टैंक की drawing, तो केवल जो ओवरहेड टैंक है उसको बना देना है। आइए मैं एक एक क्वेश्चन को डिटेल में बताता हूं। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि पैटर्न, पैटर्न दो तरीके का हो सकता है। मैं दूसरे drawing में, दूसरे वीडियो में लेके आऊंगा दूसरा वाला पैटर्न। मैंने आपसे बार बार कहा है कि हो सकता है कि क्वेश्चन में डेटा दिया रहे, हो सकता है कि न भी दिया रहे। अगर क्वेश्चन में डेटा दिया रहेगा तो आपका क्वेश्चन पेपर का पैटर्न कुछ इस तरीके से होने वाला है, और अगर क्वेश्चन पेपर में डेटा नहीं दिया रहेगा तो सिंपली पूछ लेगा वन वे स्लैब का एल सेक्शन खींचिए और उसमें सभी डेटा स्वयं से मान लीजिए। ये सब डेटा आपको नहीं दिया रहेगा, स्वयं से मानने के लिए बोल देगा। लेकिन यहाँ पे पैटर्न दूसरा भी हो सकता है इस तरीके से भी, लेकिन आपको जरूरी नहीं कि इस तरीके से आपका पैटर्न दे। तो इसलिए आप क्या करेंगे, क्वेश्चंस में जो डेटा है उनकी प्रैक्टिस करेंगे ताकि आपको याद हो जाए। याद करने का आसान तरीका मैंने बताया है, अभी मैं बताऊंगा अभी। अब देखिए मैं वन वे स्लैब को थोड़ा सा ये, यहाँ पे डिस्क्राइब कर देता हूँ। वन वे स्लैब का जो प्लान और एल सेक्शन है इसको खींचना है। तो प्लान सबसे पहले हम लोग खींचेंगे और सॉरी एल सेक्शन खींचेंगे सबसे पहले। तो इसमें पहला जो डेटा आपका दिया गया है वो दिया है साइज स्लैब की चार मीटर इंटू आठ मीटर। मैंने आपसे बताया है कि जो छोटी वाली स्पैन है उसी को हम लोग क्या करते हैं, खींचते हैं। तो आइए मैं इसकी drawing थोड़ा सा बता देता हूं आपके लिए, और उसके बाद आप क्या करेंगे उसको अपने से प्रैक्टिस करेंगे। जितने क्वेश्चंस हैं इसमें आप स्क्रीनशॉट करके और उसको अपने से प्रैक्टिस करेंगे। जहां पे समझ में नहीं आएगा वहां पे आप मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट करके मैं आपको फिर से बताऊंगा। लेकिन आप अपने से प्रैक्टिस करेंगे, वीडियो देखेंगे पहले, जहां समझ में नहीं आए वन वे स्लैब का वीडियो आपके प्लेलिस्ट में पड़ा है फोर्थ सेमेस्टर की। फोर्थ सेमेस्टर की प्लेलिस्ट से आप क्या कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद उस वीडियो को देख सकते हैं जो आपकी वन वे स्लैब की है, और वहां आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि कैसे इसको ड्रा करना है। यहाँ पे चार मीटर इंटू आठ मीटर इसका दिया गया है आपको स्लैब की माप। तो चार मीटर को स्केल पर चेंज करते हैं। अब स्केल लेने की बात आती है तो स्केल हमने बताया है वन ट्वेंटी का भी ले सकते हैं, वन रेशियो ट्वेंटी का भी आप स्केल ले सकते हैं, वन रेशियो थर्टी का भी स्केल। तो मैं वन रेशियो ट्वेंटी के स्केल पे हल्का फुल्का इसको बता देता हूं, बाकी आप क्या करेंगे इसको ड्रा करेंगे। तो देखिए मैं बता देता हूं, चार मीटर है, चार मीटर में सेंटीमीटर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सौ सेंटीमीटर, तो यानी कि चार सौ सेंटीमीटर हो गया। और हमने मान लीजिए ट्वेंटी का स्केल ले लिया, तो जितने का स्केल लेते हैं उससे हम लोग क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं। जितने का स्केल हम लोग लेते हैं उतने से क्या कर देते हैं, डिवाइड। तो ट्वेंटी का स्केल है तो यहाँ देखिए मैं ट्वेंटी से डिवाइड कर दे रहा हूँ, तो ये आपका बीस सेंटीमीटर आ गया। यानी कि जो स्लैब की माप है उस छोटी वाली डायमेंशन वो कितनी आ गई, बीस सेंटीमीटर। तो हम लोग तुरंत क्या कर लेंगे, ये आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे बीस सेंटीमीटर आया था, बीस सेंटीमीटर की एक लाइन क्या कर लेंगे, खींच लेंगे। उसके बाद से मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे वाल इस तरीके से खींचते हैं। वाल की मोटाई आपको दिखाई दे रहा है तीन सौ एम एम दिया गया है। तीन सौ एम एम का मतलब होता है कितना, तीन सौ एम एम को स्केल पर चेंज कर लीजिए, तीन सौ एम एम में ही है तो तीन सौ एम एम तीन सौ और डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी के स्केल पर, तो ये आपका पंद्रह एम एम आ गया। यहाँ से दीवार की मोटाई हम लोग इस साइड में पंद्रह एम एम और दीवार की मोटाई दूसरे साइड में भी पंद्रह एम एम खींच लेंगे। उसके बाद स्लैब की बियरिंग आपका दिया गया है, स्लैब की बियरिंग एक सौ पचास एम एम। स्केल पर इसको चेंज कर लेंगे, एक सौ पचास डिवाइडेड बाई ट्वेंटी, साढ़े सात एम एम। मैंने बताया था कि इसको साढ़े सात एम एम बढ़ा दिया जाता है, कुछ याद आया? अगर नहीं याद आया तो जल्दी से यूट्यूब वीडियो पे जाएं, प्लेलिस्ट में जाएं और वहां से वन वे स्लैब की drawing को आप देख सकते हैं। वैसे यहां भी समझ में आ जाएगा, लेकिन यहां मैं आपको पूरी drawing नहीं बताने वाला हूं। उसके बाद स्लैब की थिकनेस एक सौ पचास एम एम, यानी कि एक सौ पचास को फिर से स्केल पर चेंज करेंगे तो साढ़े सात आएगा। मैंने बताया था कि साढ़े सात है तो इसको आठ एम एम के बराबर मान लेते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे आठ एम एम इसकी मोटाई इस तरीके से क्या कर लेते हैं हम लोग, खींच लेते हैं और उसके बाद इसको क्या कर देते हैं, यहाँ पे मिला देते हैं। अब आपको कुछ याद आ रहा होगा। उसके बाद वाल को इतने ही ऊपर ले जाकर इसको क्या कर देते हैं, खींच देते हैं और यहाँ पे इस तरीके से। दोस्तों मैं फ्री हैंड इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अगर मैं इस drawing को बताने जाऊंगा स्केल से, एमडी से, तो बहुत ही टाइम लगेगा और इसका वीडियो पहले से ही पड़ा हुआ है आपके प्लेलिस्ट में, जो फोर्थ सेमेस्टर की प्लेलिस्ट है उसमें, तो आप वहां से उसको देख सकते हैं और आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आएगी। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यूअस कर देते हैं इस तरीके से और ये क्या हो जाती है हमारी कंप्लीट हो जाती है। और इसमें अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जो डेटा नहीं दिया गया है उसको स्वयं से मानना है। तो इतना डेटा तो आपको दिया गया था, अब कोई डेटा नहीं दिया है, reinforcement नहीं दिया है। यहाँ से एल बाई सेवन आपको कितना लेना है, तो स्पैन हमने, हम जानते हैं कि ये हमारा क्या होता है, इफेक्टिव स्पैन होता है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये स्मॉल एल होता है। तो हम लोग जानते हैं कि कवर, कवर अपने हिसाब से आप 25 M M, end edge 30 M M ले सकते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक आप 30 एम एम इंड एज ले लेंगे और इस तरीके से क्या कर देंगे, कवर छोड़ देंगे 25 या जो भी अपने से मानना है, आप अपने हिसाब से जो भी मानना है मान सकते हैं। उसके बाद मैंने बताया था कि क्या करते हैं, एल बाई सेवन पे बेंड करते हैं, कुछ याद आया? एल बाई सेवन पे क्या कर देते हैं, इसको इस तरीके से बेंड कर देते हैं। कितने पे, 45 डिग्री एंगल पे, कितने पे, 45 डिग्री एंगल पे, इस तरीके से, और इसको मूव करा देते हैं। वैसे ही दूसरे साइड में भी क्या कर देंगे, 45 डिग्री एंगल पे मूव करा देंगे और इस प्रकार से इसको बना देंगे। उसके बाद इनमें क्या कर देते हैं, इस तरीके से reinforcement बार्स को हम लोग दिखा देते हैं और ये हमारी जो है वन वे स्लैब का एल सेक्शन क्या हो जाता है, एल सेक्शन आपका कंप्लीट हो जाता है। उसी तरीके से इसका प्लान भी आप खींच देते हैं। इस तरीके से क्या कर देते हैं, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे कंटिन्यूअस कर देते हैं और इसको ले जाके आगे इस तरीके से। इसको लगभग पाँच या छः सेंटीमीटर ले लेते हैं, खींच देते हैं। आप उसको खींच लेंगे, अब मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। अगर नहीं समझ में आया हो तो वीडियो में आप जाइए वन वे स्लैब के और उसको देखिए। उसी हिसाब से आपकी जो सिंगली रिइंफोर्स्ड beam होती है उसका एल सेक्शन आपसे पूछा गया है। तो एल सेक्शन या तो इसको कीजिए, नहीं तो फिर आर करके ये दिया है तो इसको कीजिए आप, तो इसको भी कर सकते हैं। सिंगली रिइंफोर्स्ड जो beam होती है आपकी उसको आप बना सकते हैं। तो मैंने बताया था कि जो सिंगली रिइंफोर्स्ड beam होती है उसमें reinforcement बार्स जो होती हैं, डिस्ट्रीब्यूशन बार्स और मेन बार्स दोनों प्रोवाइड किया जाता है। तो दोनों का आपको क्या करना है, प्रोवाइड करना है। तो आइए फटाफट मैं इसके बारे में भी हल्का फुल्का बता देता हूँ, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा। देखिए क्या करते हैं हम लोग, सबसे पहला जो डेटा दिया गया है स्केल की बात कर लेंगे तो स्केल वही वन रेशियो ट्वेंटी का। देखिए एल सेक्शन पूछा है, हम क्या करेंगे, एक दो क्रॉस सेक्शन भी उसमें बना देंगे। जो क्रॉस सेक्शन होता है दो, एक या दो पॉइंट पे उसको भी आप दिखा देंगे। तो एल सेक्शन पूछा गया है आपसे, तो एल सेक्शन सबसे पहले बनाएंगे। beam जो है उसका क्लियर स्पैन चार मीटर दिया है, ट्वेंटी के स्केल पर चेंज करेंगे तो ट्वेंटी के स्केल पर अभी हमने चार मीटर को चेंज किया था, चार सौ सेंटीमीटर आया था, इसको डिवाइड किया था ट्वेंटी का स्केल। इसके लिए भी, इसके लिए भी वन रेशियो ट्वेंटी का आप स्केल ले सकते हैं। तो ये आपका बीस सेंटीमीटर आया। तो हम लोग क्या कर लेते हैं, फिर वैसे ही यहाँ पे बीस सेंटीमीटर इस तरीके से खींच देते हैं। उसके बाद यहाँ पे वाल बनाते हैं। अब इसमें आपको वाल दिखाई दे रहा है कि जो beam की माप है, खैर ये दिया है दो सौ एम एम इंटू तीन सौ एम एम, दो सौ बीस एम एम इंटू तीन सौ एम एम, सॉरी, ये आपकी beam की जो साइज है वो दे रखा है। अब क्या करेंगे हम लोग, इसको बनाना स्टार्ट करेंगे। तो जो ये वाल है आपकी, वो वाल की मोटाई आपको दिखाई दे रहा है, इसमें वाल की मोटाई नहीं दिया गया है, आप अपने से मान लेंगे वाल की जो थिकनेस है उसको कि वाल कितनी होगी आपकी, हालांकि देना चाहिए, नहीं दिया है तो कोई बात नहीं, आप अपने हिसाब से मान सकते हैं, चार सौ एम एम मान सकते हैं, तीन सौ एम एम मान लीजिए, जैसे हमने वन वे स्लैब में मान लिया है कितनी, तीन सौ, तो इसमें भी तीन सौ आप मान सकते हैं, चार सौ भी मान सकते हैं। चार सौ एम एम की अगर वाल ले लेंगे तो चार सौ एम एम, चार सौ एम एम इसको डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी का जो स्केल है तो ट्वेंटी एम एम आ जाएगा। ट्वेंटी एम एम का मतलब कितना हो गया, ट्वेंटी एम एम का मतलब आपका हो गया दो सेंटीमीटर। ये आप वाल को दो सेंटीमीटर खींच देंगे यहाँ से इस तरीके से। उसके बाद क्या करेंगे, मैंने आपको बताया था कि जो बियरिंग होती है, beam का चढ़ाव जो बियरिंग है, ये कितना दिया गया है, बीस सेंटीमीटर या दो सौ एम एम दिया गया है। बीस सेंटीमीटर या दो सौ एम एम स्केल पर चेंज करेंगे दो सौ एम एम को, दो सौ डिवाइड कर देंगे, ट्वेंटी का स्केल हमने लिया है तो ट्वेंटी से, तो ये दस एम एम आ गया, यानी कि दस एम एम इस साइड में इसको क्या कर देंगे, चढ़ा देंगे। उसके बाद मैंने बताया था ये दो सौ बीस एम एम इंटू तीन सौ एम एम, ये मैंने बताया था कि ये क्या होती है आपकी चौड़ाई होती है, और ये क्या होती है तीन सौ गहराई होती है।
पहली डायमेंशन चौड़ाई, दूसरी डायमेंशन गहराई। तो अब सामने से देखेंगे तो beam की गहराई हमें दिखाई देगी। किसी भी beam को सामने से देखेंगे तो beam की गहराई दिखाई देगी। तो ये डेप्थ 300 सौ mm खींच लेंगे, स्केल पर चेंज करेंगे 300 mm को, जितना आएगा उतना ऊपर इस तरीके से हम लोग क्या कर लेते हैं, इसको खींच लेते हैं। उसके बाद इसको क्या कर देते हैं, मिला देते हैं, आपको याद आ रहा होगा। और उसके बाद इसको भी हम लोग क्या कर देते हैं, वाल को भी इस तरीके से मिला देते हैं और ये हमारी beam बन के तैयार हो गई। उसके बाद इसमें आपको दिखाई दे रहा है कि उचित reinforcement अपने हिसाब से लगाना है। जो आपका लास्ट अगला डेटा है उसमें दिया है कि शियर और टेंशन के लिए क्या करना है, आपको अपने से reinforcement लगाना है। यानी कि जो नीचे हमने बताया है कि नीचे जो ये हमारी रिइंफोर्स्ड beam होती है उसमें सिंगली रिइंफोर्स्ड beam, उसमें नीचे टेंशन आता है। तो टेंसाइल स्ट्रेस जहां पे लगता है, टेंशन जहां पे लगता है, वहां पे क्या करते हैं हम लोग, टेंशन जोन में टेंशन बार्स या मेन बार्स का प्रोविजन होता है। तो यहाँ पे मेन बार्स को नीचे की तरफ लगा देंगे, कवर अपने से मान लेंगे, इंड एज अपने से मान लेंगे। आप वीडियो देखेंगे सिंगली रिइंफोर्स beam का, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा। वहां पे आप देख के क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मेन बार्स को लगा दिया, ऊपर की तरफ डिस्ट्रीब्यूशन बार्स को इस तरीके से क्या कर देंगे, लगा देंगे। और यहाँ पे एल बाई सेवन पे हम लोग क्या कर देते हैं, आपको याद होगा एल बाई सेवन पे, एल बाई सेवन आप देख सकते हैं कैसे एल बाई सेवन लिया जाता है। यहाँ पे इसको क्या कर देते हैं, बेंटअप बार्स लगा देते हैं। ये इस तरीके से बेंट हुई हैं बार्स, आपको याद आ रहा होगा थोड़ा बहुत। आ, अगर वीडियो को देखे होंगे तो, और नहीं तो जल्दी से जाइए प्लेलिस्ट में और सिंगली रिइंफोर्स beam का वीडियो आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये आपका यहाँ से लेके यहाँ तक क्या होता है, एल होता है, इफेक्टिव स्पैन होता है आपका ये एल, ये वाल की मोटाई होती है। और इसमें हम लोग क्या कर देते हैं, जो स्टीरप्स हैं उनको क्या कर देते हैं, लगा देते हैं। हमारे स्टीरप्स को इस प्रकार से लगा देते हैं। आपको याद होगा हम लोग जो स्पेसिंग होती है उसी स्पेसिंग पे क्या करते थे, स्टीरप्स को प्रोवाइड करते थे। और इस प्रकार से जो हमारी beam है, जो हमारी beam है उसका एल सेक्शन क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। हालांकि पूरी अच्छे से समझना है, मैं समझा नहीं रहा हूँ, सिर्फ हल्का फुल्का आपको बता रहा हूँ जिससे आपको आसानी हो जाए अपने से drawing को बनाने में। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि चूंकि कई लोगों का कमेंट आता था कि सर पेपर को बताने के बाद, दिखाने के बाद साथ में आप क्या कर देंगे, उसको थोड़ा सा सॉल्व भी कर देंगे। इसलिए मैं आपको सॉल्व भी कर रहा हूँ ताकि जिन स्टूडेंट्स को थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो रही होगी उनको हेल्प हो जाएगी और साथ में ही आ, वो उसको आसानी से उस drawing को बना भी पाए। और आप लोग बनाएंगे जरूर drawing को, drawing बना के और उसके बाद कमेंट करेंगे मुझे कि कितने लोगों ने drawing को बनाया है, और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएंगे।
तो आइए अगली drawing के बारे में चलते हैं हम लोग। ये जो पंद्रह नंबर में आई है, थोड़ी सी drawing जो टफ होगी, या फिर टफ का मतलब ये है कि थोड़ा सा जो टाइम टेकिंग होगी। आप जब drawing को बनाएंगे आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। ये जो स्क्वायर कॉलम है, ये वर्गाकार कॉलम है, इसकी drawing थोड़ी सी टाइम टेकिंग होगी, पंद्रह नंबर में कर दिया गया है इसको। ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दस नंबर का ये हो गया, पंद्रह नंबर का ये हो गया, पच्चीस नंबर इधर हो गया, और उसके बाद पच्चीस और दस पैंतीस, और पैंतीस और फिर ये एक क्वेश्चन है जो आपका पंद्रह नंबर का है, तो पच्चीस, पैंतीस और पंद्रह पचास नंबर, पूरे पचास नंबर हो गए। इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक दूसरा भी pattern होगा जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे इस pattern पे अगर आपका क्वेश्चन पेपर आ गया तो आपको मात्र चार drawing ही करनी पड़ेंगी। कितनी? मात्र चार drawing ही बनानी पड़ेगी, या हो सकता है पांच drawing भी बनानी पड़ी। मैं उसकी, उसका वीडियो भी जल्दी ही लेके आऊंगा, जिस, जिस pattern में आपको क्या करना होगा, पांच drawing बनानी पड़ सकती है। हालांकि आप मान के चलिए कि आपको पांच drawing बनानी पड़ेगी और उसका भी pattern मैं जल्दी लेके आऊंगा, लेकिन आप मान के चलिए कि इसी तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। अब आते हैं rcc जो कॉलम है उसके बारे में। इसमें प्लान और सेक्शनल एलिवेशन दोनों आपसे पूछा गया है। प्लान और सेक्शनल एलिवेशन, पहला आपका जो डेटा है वो साइज ऑफ कॉलम दिया है पैंतालीस सेंटीमीटर इंटू पैंतालीस सेंटीमीटर, या फिर इसको कह सकते हैं चार सौ पचास एम एम इंटू चार सौ पचास एम एम। मैंने एम एम में आपको जो drawing है वो बताई है चार सौ एम एम या इंटू चार सौ एम एम या फिर पाँच सौ एम एम इंटू पाँच सौ एम एम, ऐसे बताई है मैंने जो आपको drawing बताई है, आपको ध्यान में होगा। तो उसी पे हम लोग क्या कर लेंगे, उसी pattern पे इसको बनाएंगे। इसके लिए भी क्या करेंगे, वन रेशियो ट्वेंटी का स्केल लेंगे। इसके लिए भी हम लोग क्या कर लेंगे, वन रेशियो ट्वेंटी का स्केल लेंगे जो आपका कॉलम है। तो आइए फटाफट मैं आपको बताता हूं इसके बारे में। ये थोड़ा बहुत हिंट कर देता हूं, बाकी आपको drawing बनानी है। तो इसमें जो कॉलम है उसका साइज दिया है इतना, लेकिन हमें सबसे पहले नीचे से drawing को बनाना स्टार्ट करना होता है। तो उसके लिए क्या चाहिए, जो बेस स्लैब है या जो फाउंडेशन है वो आपको चाहिए। मैं आपको फाउंडेशन बोलता हूँ, ये बेस स्लैब, इसी को मैं क्या बोलता हूँ, फाउंडेशन। इसी को मैं क्या बोलता हूँ, फाउंडेशन। आप सॉरी, ये आपका फाउंडेशन, मैं आपको drawing में जो बताता हूँ उसमें फाउंडेशन बताता हूँ। तो जो आपकी फाउंडेशन होगी ये 2.5 मीटर इंटू 2.5 मीटर दिया गया है। इसके लिए भी जो स्केल लेंगे वो आप लेंगे वन रेशियो कितने का, वन रेशियो ट्वेंटी का। एक चीज ध्यान देंगे, जब इसमें सिंगली रिइंफोर्स्ड beam में, मैं आपको बता दूं, जब सिंगली रिइंफोर्स्ड beam में अगर कोई दो जगह क्रॉस सेक्शन बनाते हैं, ये मान लीजिए ए और बी पे बनाते हैं, तो उसके लिए जो स्केल लेंगे वन रेशियो फाइव का लेंगे। हालांकि आप वीडियो देख सकते हैं, वीडियो में आपको स्पष्ट समझ में आ जाएगा। तो चलिए मैं इधर आता हूँ, आपका जो rcc कॉलम है उसके साइड में, तो वन रेशियो ट्वेंटी का स्केल लेंगे और सबसे पहले हम लोग नीचे इसी को ड्रा करते हैं। तो 2.5 मीटर इंटू 2.5 मीटर को हम लोग क्या करना है, ड्रा करना है।
तो इसको कैसे ड्रा करेंगे, 2.5 मीटर है, स्केल पर चेंज कर लेंगे, 120 का स्केल लिया है, 2.5 मीटर है, 100 सेंटीमीटर से गुणा कर देंगे तो ये 250 सेंटीमीटर आ गया। उसके बाद जो स्केल है हमारी उसी स्केल से भाग देते हैं, 20 का स्केल है तो 20 से भाग देंगे, डिवाइड कर देंगे तो ये 12.5 सेंटीमीटर आ गया। 12.5 सेंटीमीटर क्या कर लेंगे, एक लाइन हम लोग खींच लेंगे इस प्रकार से। 12.5 सेंटीमीटर की एक लाइन हम लोग क्या कर लेंगे, खींच लेंगे इस तरीके से। उसके बाद क्या करते हैं, तो उसके बाद आपके पास कुछ और डेटा दिए गए होंगे। ये देखिए स्लैब की जो मोटाई है वो 70 सेंटीमीटर से 30 सेंटीमीटर सिरे तक क्या है, टेपर्ड है। 70 और 30 100 जो नींव की गहराई है वो पूरा कितना दिया गया है, 1 मीटर दिया गया है, जिसमें 70 से लेकर 30 सेंटीमीटर तक कितना है, टेपर्ड है। यानी कि अगर ये डेप्थ जो है आपकी पूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक जो फाउंडेशन की डेप्थ है ये कितना दिया गया है, ध्यान से देखेंगे, ये अगर आपका 1 मीटर दिया गया है, फाउंडेशन की डेप्थ अगर 1 मीटर दी गई है तो ऊपर से 70 आएंगे, ऊपर से कितना आएंगे, 70 आएंगे। ये 70, 70 पे मान लीजिए हमने पॉइंट कर लिया, यहाँ पे 70 आ गया, ये पॉइंट कर लिया, तो 70 से जो नीचे होगा 30 तक वो क्या है, टेपर्ड है, तो उसको टेपर्ड लेना है। 70 से कितना, 30 तक टेपर्ड लेना है, यानी कि जो 30 है यहाँ से ऊपर 30 गया है, ये इस प्रकार से गया है, ये 30 क्या गया है, इस तरीके से ऊपर गया है, और उसके बाद ये पूरा क्या है, टेपर्ड है, ये पूरा क्या है, टेपर्ड है। तो उसके बारे में मैंने आपको बताया है कि यहाँ से इसका मिड पॉइंट लेते हैं और मिड पॉइंट से ऊपर जाते हैं, जो 1 मीटर है ये, ये 1 मीटर ऊपर जाके पॉइंट कर लेते हैं, और उसके बाद यहाँ से जो कॉलम है आपका 450 उसको स्केल पर चेंज करते हैं। तो आइए फटाफट स्केल पर इसको हम लोग क्या कर लेते हैं, चेंज कर लेते हैं। ये 450, 450 आपका कॉलम है, इसको डिवाइड कर लेंगे 20 के स्केल पे, ये 1.3, सॉरी ये कुछ गलत आ गया, 450 इसको डिवाइड कर लेंगे 20 के स्केल पर, तो ये आपका 22.5 एम एम आ गया। मैंने बताया था कि जो मिड पॉइंट होता है वहाँ, वहाँ से 22.5 का आधा इस साइड में और आधा इस साइड में, यानी कि टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक कितना होना चाहिए, 22.5 होना चाहिए। ये हमारा यहाँ से इस प्रकार से, और यहीं पे क्या कर देते हैं, आपको मैंने बताया था यहीं पे हम लोग क्या कर देते हैं, इसको टेपर्ड ला के क्या कर देते हैं, मिला देते हैं। कुछ याद आया नहीं याद आया तो जल्दी से वीडियो की तरफ जाइए और वहाँ वीडियो को देखिए, आपको समझ में सारी चीज़ें आ जाएंगी। इस तरीके से हम लोग बनाते थे।
अब आपको कुछ याद आ रहा होगा। अब क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाते हैं अपने हिसाब से, अपने हिसाब से जितना चाहें ऊपर आप ले जा सकते हैं। और अगर इसमें टाई beam की बात किया है तो यहाँ पे हम लोग क्या कर देते हैं, टाई beam लगा देते हैं। मान लेते हैं कि इसकी जो डेप्थ होगी ये beam की, ये 300 सौ mm होगी। मैंने एक वीडियो आपको इस तरीके का दिखाया है, ये 30 सेंटीमीटर या 300 mm होगी। ये इस प्रकार से इसमें एक beam होती है जो लगी होती है। उसके बाद जो कवर होता है अपने मन से इसमें प्रोवाइड करना है, आपको दिया नहीं गया है। इसमें देख रहे हैं कि पहला क्वेश्चन बेस है, सॉरी पहला जो आपका डेटा है वो स्तंभ की माप दिया गया है, दूसरा 2.5 point five into two point five का फाउंडेशन या फिर बेस स्लैब दिया गया है। उसके बाद डेप्थ तीसरी जो डेटा है डेप्थ दिया गया है। उसके बाद स्लैब की मोटाई 30, यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो स्लैब की मोटाई है इसी की बात कर रहे थे। ये कितना हो गया, एक मीटर में से ये 30 सेंटीमीटर निकल गया, तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक कितना बच गया बताइए आप, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना बच गया, तो ये आपका 70 सेंटीमीटर, 70 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर, पूरा 100 सेंटीमीटर यानी कि एक मीटर के बराबर हो गया। 30 तक ले जाने के बाद यहाँ से बाकी को हम लोग क्या कर देते हैं, टेपर्ड कर देते हैं। यही हमारा क्या होता है, जीएल होता है। आपको मैंने बताया था, याद आ रहा होगा कुछ। drawing चूंकि आप अपने से बनाएंगे, मैं फ्री हैंड बता दे रहा हूं, आप क्या करेंगे इसकी प्रैक्टिस अपने से करेंगे। अब क्या करते हैं, कुछ याद आ रहा होगा आपको, यहाँ से 80 सेंटीमीटर की आपकी जो मोटाई हो, सॉरी 80 एम एम की, ये इसमें आपकी फाउंडेशन कंक्रीट होती है। कुछ याद आया, यहाँ से यहाँ तक इसमें ये क्या होता है, ये इस तरीके से आपका इसमें कुछ याद आ रहा होगा आप लोगों को। ये मैंने आपको बताया था कि इसमें क्या होती है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये 80 एम एम की ये आपकी फाउंडेशन कंक्रीट होती है, जिसको बॉटम कंक्रीट ब्लॉक के नाम से हम लोग जानते हैं। इसमें one ratio four ratio eight, मैंने बताया था कि one ratio four ratio eight की क्या होती है, सीमेंट कंक्रीट लगी होती है इस फाउंडेशन में। और इसके बाद हम लोग क्या कर देते हैं, इसमें अपने से देखिए अगला जो डेटा है, हालांकि इसमें और भी डेटा दिए गए हैं, इस साइड में मैं पेज पलट के आपको दिखाता हूँ। ये, ये आपको दिया गया है लास्ट जो है, अरे ये तो लास्ट जो आपका डेटा है उसमें दिया गया है कि स्तंभ तथा बेस स्लैब में उचित reinforcement की व्यवस्था करें, यानी कि अपने से reinforcement मानना है आपको। इसमें जो मेन बार्स होंगी और जो भी स्टीरअप्स होंगे वो कितने पे प्रोवाइड करने हैं, ये आपको अपने से क्या करना है, मानना है। तो ये कवर जो आपको मानना है अपने से ही मानना पड़ेगा कि कवर कितना होगा। मैं मान लेता हूँ कवर 40 एम एम, यहाँ से 40 एम एम कवर मानेंगे तो क्या हो जाएगा स्केल पर चेंज करने पर 40 डिवाइड कर देंगे, 20 का स्केल है, सिंपल सी बात है, 2 एम एम आएगा। आपको दिखाई दे रहा है 2 एम एम आया है, तो 2 एम एम नीचे से ऊपर छोड़ के और इसको क्या कर देंगे, इस प्रकार से इसमें कवर प्रोवाइड हम लोग कर देते हैं, आपको याद आया होगा। उसके बाद मैंने बताया था कि इंड एज, यहाँ से यहाँ तक इंड एज किनारा जो लेते हैं 140 लेते हैं, 140 यहाँ से, तो 140 को स्केल पर चेंज करेंगे 140 डिवाइड कर देंगे 20 के स्केल पर, ये आपका कितना आ गया 7 एम एम, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक कितना छोड़ देंगे 7 एम एम, और यहाँ से लेके यहाँ तक इंड एज 7 एम एम छोड़ देंगे और इसको इस तरीके से क्या कर देंगे, प्रोवाइड कर देंगे। उसके बाद मैंने बताया था कि क्या करते हैं हम लोग, इसको नीचे तक लाते हैं, इसको क्या कर देते हैं नीचे तक, कितना नीचे तक लाते हैं आपको याद आ रहा होगा, हम लोग कितना नीचे तक लाते हैं इसको, इसको 5 एम एम, यहाँ से 5 एम एम नीचे लाते हैं और इसको इस तरीके से मोड़ देते हैं। कितना मोड़ते हैं, ट्वेल्व डी या 300, जो भी अधिक हो, ट्वेल्व डी या कितना 300, दोनों में से जो अधिक हो वहीं लिया जाता है। ट्वेल्व डी का मतलब क्या हुआ, जो आपका reinforcement बार है उसका डायामीटर, मेन reinforcement बार्स उसका डायामीटर। तो मान लीजिए जो मेन reinforcement बार है कॉलम में वो 20 एम एम का है, हमने जो मेन reinforcement इसमें लिया है वो कितने का लिया है, 20 का लिया है। इसमें हम लोग क्या कर देते हैं, इस तरीके से कवर प्रोवाइड कर देते हैं। आपको याद आ रहा होगा मैंने इस तरीके, सॉरी ये वाली लाइन नहीं रहेगी, ये यहाँ से इसको, इसको ले आना है, माफ कीजिएगा ये वाली लाइन आपकी क्या होगी, इसमें नहीं रहेगी, ये, ये वाला आपका क्या होगा, नहीं रहेगा। ये जो मेन, अ, कवर है, ये कवर छोड़ने के बाद ये जो आपकी बार है ये, इसको हम लोग क्या कर देते हैं, बना देते हैं। आपको याद आ रहा होगा, इस तरीके से मैं दिखा रहा हूं आपको, ये इस तरीके से इसको हम लोग क्या कर देते हैं, बना देते हैं। और यहाँ से इसको कितना मोड़ते हैं इस साइड में, ट्वेल्व डी या तीन सौ एम एम। तो मान लीजिए हमने मेन reinforcement बार है उसको मान लिया है कितना, बीस एम एम मान लिया है, बीस एम एम। बीस एम एम को क्या कर देंगे, स्केल पर चेंज कर देंगे, तो बीस एम एम को बीस से डिवाइड करेंगे, एक एम एम के बराबर आ जाएगा, एक एम एम आ जाएगा। अब क्या कर देंगे, ट्वेल्व डी करना है, तो ट्वेल्व, ट्वेल्व इंटू डी, डी का मान कितना है आपका, ट्वेंटी है, कितना आ गया, दो सौ चालीस आ गया। कितना आ गया, दो सौ चालीस। दो सौ चालीस और तीन सौ में से कौन अधिक है, तीन सौ अधिक है, यानी कि यहां से लेके यहां तक तीन सौ एम एम इसको क्या कर देंगे, बढ़ा देंगे। आपको याद आ रहा होगा। उसके बाद क्या कर देते हैं, इसमें एक मेन बार्स और दिखाई देती है बीचों बीच, इसको भी क्या कर लेते हैं, इस तरीके से हम लोग खींच लेते हैं। और उसके बाद इसमें स्टीरप्स को प्रोवाइड कर देते हैं। आप स्टीरप्स अपने हिसाब से वीडियो देखेंगे, उसमें आपको समझ में आ जाएगा कितने कितने डिस्टेंस पे स्टीरप्स को आपको क्या करना है, प्रोवाइड करना है। उसके बाद इसमें भी हम लोग क्या कर देते हैं, कवर प्रोवाइड कर देते हैं। इसको इस साइड में कंटिन्यूअस कर देते हैं, इसको भी इस साइड में कवर इस तरीके से प्रोवाइड कर देते हैं। और इसमें भी जो स्टीरप्स हैं इस तरीके से जितनी ऊंची डिस्टेंस है उस पर लगा देते हैं, जितने डिस्टेंस पे लगाना हो स्टीरप्स को आप उसमें क्या कर देते हैं, लगा देते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने ले लिया है स्टीरप्स, जो आपके हैं स्टीरप्स उनको ले लिया है, दो सौ M M centre to centre लगाना है, दो सौ M M centre to centre लगाना है, और कितने सिक्स एम एम डायामीटर के मान लीजिए लगाना है।
सिक्स एम एम डायमीटर के दो सौ M M centre to centre. दो सौ एम एम को स्केल पर चेंज करेंगे, दो सौ एम एम को स्केल पर ट्वेंटी का स्केल है तो ट्वेंटी से डिवाइड कर देंगे, ये दस एम एम आया। यानी कि एक एक सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे इनको क्या कर देते हैं हम लोग, लगा देते हैं। दो के बीच की डिस्टेंस एक सेंटीमीटर, दो के बीच की डिस्टेंस एक सेंटीमीटर होगी। इस तरीके से हम लोगों का जो तीसरा क्वेश्चन, सॉरी दूसरा क्वेश्चन है rcc कॉलम का, ये भी क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। अब क्या करेंगे, अब ये जो आपका तीसरा क्वेश्चन दिखाई दे रहा है rcc कैंटिलीवर retaining वाल, मैं इसको भी थोड़ा सा डिस्क्राइब कर दे रहा हूं। ये देखिए, स्टेम की ऊपरी चौड़ाई 15 सेंटीमीटर दिया गया है, स्टेम की ऊपरी चौड़ाई। तो पहले सबसे पहले हम लोग क्या कर लेंगे, स्केल की बात कर लेंगे कि स्केल हमारी कौन सी होगी। तो स्केल ले लेंगे फिर वन रेशियो ट्वेंटी का, हम लोगों के लिए यही उचित पड़ता है, तो इसी को हम लोग क्या कर लेंगे, ले लेंगे। वन रेशियो ट्वेंटी का स्केल हम लोग क्या कर लेंगे, ले लेंगे। मैं इसको मोड़ दूं इस तरीके से, वन रेशियो ट्वेंटी का स्केल लेंगे और उस पर पंद्रह सेंटीमीटर को चेंज करेंगे। पंद्रह सेंटीमीटर को चेंज कीजिए, पंद्रह डिवाइडेड बाई ट्वेंटी, ये आपका क्या कितना आ गया, zero point seven five centimetre आ गया। अब इसको एम एम में चेंज करने के लिए क्या कर देंगे, टेन से सॉरी टेन से डिवाइड मल्टीप्लाई कर देंगे, सात दशमलव पाँच एम एम, या सीधे सीधे कह सकते हैं कि पंद्रह सेंटीमीटर दिया है तो पंद्रह सेंटीमीटर और इसको एम एम में बदलना है तो दस से गुणा कर देंगे तो एम एम में आ जाएगा। तो ये आपका एक सौ पचास एम एम हो गया। एक सौ पचास एम एम आपका दिया गया है क्या, स्टेम की ऊपरी चौड़ाई। अब क्या करेंगे हम लोग, इसमें एक सौ पचास में स्केल से डिवाइड कर देंगे, ट्वेंटी का स्केल है तो ये आपका कितना आ गया, सात दशमलव पाँच एम एम। तो सबसे पहले हम लोग क्या कर लेंगे, सात दशमलव पाँच एम एम जो स्टेम है ऊपरी चौड़ाई, इसको इस प्रकार से खींच लेते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, जो आपकी स्टेम की निचली चौड़ाई है वो कितना दिया गया है, तीस सेंटीमीटर, तीस सेंटीमीटर दिया गया है। उसके बाद नीचे आते हैं कि इसको नीचे कितना खींचना है, तो इस डेटा को हम लोग क्या कर लेते हैं, पहले ले लेते हैं। स्केल इसके लिए भी कितने का लेंगे, वन रेशियो ट्वेंटी का स्केल इसके लिए भी हम लोग लेंगे। ये हमारी क्या है, retaining वाल है, ये आपकी क्या है, retaining वाल है। स्टूडेंट्स वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, वीडियो बिल्कुल स्पष्ट समझ में आएगी। अगर वीडियो समझ में आए तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे तथा बेल आइकन को प्रेस कर देंगे, जिससे आने वाले किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे। तो आइए फटाफट मैं आपको बताता हूँ। ये आ, जो आपकी स्टेम की स्लैब की ऊपरी ऊंचाई दिया है, ये देखिए आ गया डेटा, चार दशमलव एक मीटर दिया गया है स्टेम की ऊपरी ऊंचाई, यानी कि यहां से लेकर और नीचे तक, ये नीचे तक जो हमारी स्टेम होगी इसकी ऊंचाई कितनी है, तो ये कितना दिया गया है, चार दशमलव एक मीटर दिया गया है। स्केल पर चेंज कर लेंगे, चार दशमलव एक मीटर इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे सौ से तो ये सेंटीमीटर में आ जाएगा और इसको ट्वेंटी से डिवाइड कर देंगे तो ये आपका बीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ से बीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर नीचे आएंगे और इसको खींच लेंगे। उसके बाद तीस सेंटीमीटर निचली चौड़ाई दिया गया है, तीस सेंटीमीटर निचली चौड़ाई दिया गया है किसकी, स्टेम की, तो ये तीस सेंटीमीटर यहाँ से पॉइंट कर लेंगे। तीस सेंटीमीटर को स्केल पर चेंज करेंगे कितना आएगा, तीस सेंटीमीटर का मतलब हो गया तीन सौ एम एम। इसको डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी के स्केल पे आपका पंद्रह एम एम आ गया। यहाँ से पंद्रह एम एम पे एक पॉइंट कर लेंगे और इसको टेपर्ड, आपको याद आ रहा होगा स्केल से टेपर्ड इस तरीके से क्या कर देते हैं, मिला देते हैं। उसके बाद इसको इस साइड में खींच देते हैं। उसके बाद आपको दिखाई दे रहा है कि जो टो है, टो उसका प्रक्षेप जीरो पॉइंट एट मीटर या अस्सी सेंटीमीटर दिया है। टो क्या होता है मैंने आपको बताया था, अभी मैं आपको बताऊंगा, इसमें समझ में आ जाएगा टो क्या होता है। टो यही होता है कि ये यहाँ से लेके यहाँ तक कितनी निकली है, जो आपकी कैंटिलीवर retaining वाल है वो यहाँ से लेके यहाँ तक दूसरे साइड में कितनी निकली है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, टो बोलते हैं। तो ये टो हमारी यहाँ से यहाँ तक कितनी निकली है, तो अस्सी सेंटीमीटर। अस्सी को स्केल पर चेंज कर लेंगे, अस्सी डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी के स्केल पर, चार, चार सेंटीमीटर आ गया। तो इसको इस साइड में क्या कर लेते हैं, चार सेंटीमीटर तक इस साइड में बढ़ा लेते हैं। उसके बाद आपको दिखा रहा, दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे बेस स्लैब में स्टेम में प्रबलन की व्यवस्था अपने से करनी है, यानी कि reinforcement आपको क्या करना है, खुद से ही लगाना है। reinforcement आपको खुद से ही लगाना पड़ेगा। उसके बाद आपको देख रहा है कि बेस स्लैब की मोटाई कितना दिया है, तीस सेंटीमीटर दी गई है बेस स्लैब की मोटाई, यानी कि ये इसके नीचे बेस स्लैब होता है और इसकी मोटाई कितनी दी गई है, तीस सेंटीमीटर या तीन सौ एम एम दी गई है। तीस सेंटीमीटर इसी को हम लोग क्या कहते हैं, तीन सौ एम एम भी बोल सकते हैं। तो ये तीन सौ एम एम आपकी दी गई है, आपको समझ में आ रहा होगा जी। तीन सौ एम एम, तीन सौ एम एम स्केल पर चेंज करेंगे, जितना आएगा उतना खींच लेंगे। उसके बाद इसको आगे बढ़ाते हैं। अब ये मैटर करता है कि ये यहाँ से इस साइड में जो बेस स्लैब है वो कितनी होगी, दिया गया है कितना दिया गया है आपका कि दो दशमलव आठ मीटर इसको आगे बढ़ाना है। दो दशमलव आठ मीटर इसको आगे तक लेके क्या करेंगे, चले जाएंगे। इसको भी उतना ही आगे तक लेके जाएंगे और इसको इस तरीके से मिला देंगे। ये यहाँ से लेके यहाँ तक कितना होगा आपका, दो दशमलव आठ मीटर होगा। दो दशमलव आठ मीटर को आपको स्केल पर चेंज कर लेंगे। स्केल पर चेंज करना आपको आता है। टू पॉइंट एट मीटर है, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से सेंटीमीटर में आ जाएगा और फिर डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी के स्केल पर, तो ये आपका चौदह सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक दिया रहेगा डेटा तो ऐसे ही आपको करना है, नहीं दिया रहेगा drawing में जैसे डेटा है वैसे ही आप बना के चले आएंगे। दो दशमलव आठ मीटर ये दिया गया है। उसके बाद जो भी reinforcement बार्स होते हैं वो आप वीडियो को देखेंगे और उसको क्या कर देंगे, आप ड्रा करके चले आएंगे। उसके बारे में मैं आपको नहीं बताने वाला हूँ। उसको आपको क्या करना है, जैसे भी होता है वैसे खुद से ही, हमें नहीं पता, आप वीडियो को देखिए और उसमें क्या कीजिए, reinforcement को फटाफट कीजिए, क्योंकि मैं अगर बताऊंगा तो मुझे बहुत टाइम लगेगा और वीडियो बहुत लंबी होने हो जाएगी। इसके बाद जो भी reinforcement वगैरह है आप अपने से खुद से क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं। इसमें जो भी reinforcement होता है मैंने आपको उसके बारे में बताया है कि कैसे इनमें reinforcement बार्स को लगाया जाता है, कितने कितने डिस्टेंस पे। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो जल्दी से फोर्थ सेमेस्टर की प्लेलिस्ट के वीडियो में जाइए और वहाँ पे ढूंढिए कि retaining वाल कहाँ है और retaining वाल को उस वीडियो को देखिए और वहाँ से समझ में आ जाएगा पूरा अच्छे से कौन सी वीडियो कैसे क्या करना है, बनाना है। एक बार वीडियो को देख लीजिए, मेरा चैलेंज है कि आपको वीडियो बिल्कुल समझ में आ जाएगी। तो जाइए फटाफट प्लेलिस्ट में और वहां से वीडियो को देख सकते हैं। तो ये आपकी retaining वाल भी मैंने हल्का फुल्का बता दिया। अब आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है एमडी से, जैसे मैं एमडी से बनाता हूँ वैसे आपको भी बनानी है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आपका क्या, सिरोपर टंकी। सिरोपर टंकी का ये जो क्वेश्चन है इसमें कैसे बनाना है इसके बारे में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। तो आइए मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए क्वेश्चन दिया है चौथा, कितने नंबर का है, पंद्रह नंबर का है। थोड़ा सा टाइम लगता है इसमें, आपने वीडियो जो, जो लोग वीडियो देखे होंगे उनको लग गया होगा। ये थोड़ा सा टाइम लेता है, drawing बिल्कुल आसान है, टाइम लेता है, इसलिए पंद्रह नंबर में क्वेश्चन दिया गया है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ फटाफट। सिरोपर टंकी का एलिवेशन खींचना है, तो एलिवेशन का मतलब क्या हो गया, आपको याद आ रहा होगा। इस तरीके से जो drawing मैंने आपको बताई थी, ये वाली drawing आपको क्या करनी है, बना के चले आना है। ये वाली drawing आपको क्या करना है, बना के चले आना है। दोस्तों मैं फ्री हैंड ही बना रहा हूँ तो आपको समझ में आ रहा होगा, थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है, क्योंकि मैं अगर एमडी से बनाने जाऊंगा तो आपको भी समझ में आ रहा है कि बहुत आपको क्या होगी, समस्या होगी, क्योंकि टाइम मैं बहुत ज़्यादा लूँगा और कोई मतलब उसका नहीं है। यहाँ पे मैंने बताया था कि ये कॉलम होता है, क्या क्या चीज़ें कैसे ली जाती हैं, उस उन सब चीज़ों के बारे में मैंने आपको क्या किया था, बताया था। उसके बाद यहाँ से मैंने बताया था कि यहाँ से क्या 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 आपको कैसे कैसे लेना होता है, तो उसके बारे में हालांकि मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि ये दो मीटर की आपकी फाउंडेशन ली जाती है, दो मीटर की, कितने की, दो मीटर की फाउंडेशन। उसके बाद हम लोग क्या कर देते हैं, यहाँ पे तीन तीन मीटर का गैप देते हैं, कितने कितने का, तीन तीन मीटर का, तीन मीटर ये, तीन मीटर ये, तीन मीटर ये, ऐसे ही हम लोग कई देते हैं, तीन या चार देते हैं और इसको बनाते हैं। आप वीडियो को देखेंगे आपको अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पे इसको कंटिन्यूअस कर देते हैं, यहाँ पे क्या किया जाता है, कंटिन्यूअस किया जाता है। सबको याद आ रहा होगा, कुछ इस प्रकार से बनती है आपकी ये drawing, इस तरीके से बनती है, इस तरीके से यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे क्या होता है आपका बॉटम डोम इस प्रकार से बनता है। कुछ याद आया, ये बॉटम डोम आपका बनता है इस तरीके से। ये जो बॉटम डोम है इस तरीके से बनता है। ये जीरो पॉइंट टू डी होता है, जीरो पॉइंट टू डी के बराबर होता है। यानी कि ये जो डायमीटर यहाँ से लेके यहाँ तक है इसका जीरो पॉइंट टू लिया जाता है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, बॉटम डोम बोलते हैं। इसके ऊपर हमारा क्या होता है, इस तरीके से टेपर्ड हमारी ये इस तरीके से कुछ याद आ रहा होगा आप, आप, आप लोगों को। इस तरीके से ये बनती है हमारी क्या, जो इंटेस टैंक है ये। उसके बाद यहाँ से ये इसको इस तरीके से इस वाल को ले जाते हैं ऊपर की तरफ। अब आपको कुछ समझ में आ रहा होगा, सॉरी कुछ याद आ रहा होगा समझ में तो आपको पहले से ही आ चुका है। ये इस तरीके से इसको ऊपर कितना ले जाते हैं यहाँ से, तो यहाँ से इस तरीके से इसको कितना ऊपर ले जाते हैं आपको याद आ रहा होगा, जीरो पॉइंट सिक्स डी आप ले जाते हैं ऊपर। और इसको अगर वीडियो समझ में ये नहीं आ रहा होगा ये drawing, तो आप drawing देखेंगे, प्लेलिस्ट में जाएंगे फोर्थ सेमेस्टर की और वहां से इस drawing को देख सकते हैं। उसके बाद मैंने फिर बताया था कि यहाँ पे इस प्रकार से क्या होती है, ये आपकी रिंग वाल होती है। ये क्या है, ये आपकी रिंग वाल है और यहाँ से दोनों साइड में आपकी रिंग वाल बनी होती है। और फिर यहाँ पे आपका बॉटम डोम आके इस तरीके से क्या हो जाता है, बन जाता है। मैं फ्री हैंड ही बना रहा हूँ क्योंकि अगर मैं बनाने जाऊं तो बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और उसका कोई मतलब नहीं है। जीरो पॉइंट टू डी, क्योंकि ये आप लोगों की प्रैक्टिस, प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन पेपर है। ये आपका क्या होता है, ये आपका टॉप डोम होता है, टॉप डोम होता है। और इस प्रकार से आपकी ये drawing बन के कंप्लीट होती है। हालांकि आप अपने से बनाएंगे, वीडियो को देखेंगे फोर्थ सेमेस्टर की प्लेलिस्ट में जाके और उसके बाद drawing को अपने से बनाएंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर यदि नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हर सेमेस्टर की drawing आपको बहुत ही आसानी से मैं समझाने वाला हूं और पढ़ी भी हुई है, लगभग सभी सेमेस्टर की वीडियोस आपको पढ़ी हुई हैं प्लेलिस्ट में, तो वहां से आप देख भी सकते हैं। तो इसके लिए इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब आइए मैं आपको बताने वाला हूं यहाँ पे कि ये, ये तो आपका यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ये जो आपका दिया गया है दूसरी वाली drawing, ये तो पहली वाली कंप्लीट हो गई। अब दूसरी वाली drawing में जो प्रबलन वाला चित्र है उसको पूछा गया है। ये तो पहली drawing हो गई, इस तरीके से जो बनी है उसको अगर एलिवेशन आपसे पूछ दिया, केवल एलिवेशन, तब आप इस drawing को बनाएंगे। और अगर आपसे top dome, bottom dome, ring beam, इन सब का प्रबलन पूछ दिया, reinforcement, reinforcement के बारे में पूछ दिया तो आपको याद आ रहा होगा, इसके लिए मैंने जो drawing आपको बताई थी, कौन सी कौन सी drawing आपको मैंने बताई थी कि जो reinforcement होता है वो किस प्रकार से लगाया जाता है। तो इसमें जो reinforcement होगा मैंने इस तरीके से आप लोगों को बताया था, आपको कुछ याद आ रहा होगा। अब अब मुझे लग रहा है कि आपको क्या हो रहा होगा, कुछ याद आ रहा होगा। ये इस तरीके से मैंने आप लोगों को बताया था कि इसमें इसमें हालांकि पहले कवर होता है, पहले कवर होता है, मैं खींच नहीं पा रहा हूँ हालांकि, रुकिए मैं आपको दूसरे पे बना रहा हूँ, दूसरे पेज पे। ये अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं बड़ा बड़ा बनाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। ये आपका इस तरीके से मैंने आपको एक drawing बताई थी, आपको याद आ रहा होगा। ये ये इस तरीके से मैंने आपको बताया था, कुछ याद आया? अब आपको याद आ रहा होगा। इस तरीके से मैंने आपको बताया था। ये यहाँ पे इसमें हमारा क्या होता था, इसमें हमारा कवर होता था और यहाँ पे हमारी ये एक beam हुआ करती थी इस प्रकार से। इसमें कुछ याद आ रहा होगा आप लोगों को। ये इस तरीके से इसको हम लोग बनाते थे। ये इसमें हम लोग reinforcement करते थे। इसमें क्या करते थे, reinforcement इस तरीके से करते थे हर जगह। ये इस तरीके से हमारा reinforcement इसमें क्या होता था, होता था। ये यहाँ पे beam लगती थी, यहाँ भी reinforcement को हम लोग दिखाते थे। ये हमारा क्या था, बॉटम डोम था। कौन सा, बॉटम डोम। इसके ऊपर आपकी टॉप डोम हुआ करती थी। ये ये इस तरीके से। और यहाँ तक इस पूरे reinforcement को हम लोग क्या करते थे, इसमें दिखाते थे। ये इस तरीके से। अब आपको कुछ याद आ रहा होगा तो आप वीडियो में जाएंगे और वीडियो को देखेंगे प्लेलिस्ट में जाके, तो आपको समझ में आएगा कि ये कैसे हम लोग क्या करते थे, reinforcement को इसमें प्रोवाइड करते थे। ये हमारी क्या है, ये हमारी टॉप डोम है। क्या है, टॉप डोम है। ये इस प्रकार से अगर प्रबलन के बारे में पूछे, अगर उनमें प्रबलन के बारे में पूछे तो ये वाला फिगर आपको मैंने बना दिया है, किसमें, प्लेलिस्ट में आपके रखा है, इसको बना सकते हैं। तो इस प्रकार से जो आपकी पूरी drawing है ये कंप्लीट हुई। कमेंट करके जरूर बताएंगे कि वीडियो आपको कैसा लगा, और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करेंगे। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले जल्दी से, क्योंकि हर सेमेस्टर की drawing आपको मिलने वाली है। और जितना अधिक से अधिक हो सके अपने दोस्तों मित्रों में जो डिप्लोमा करते हो उनमें आप भेज सकते हैं, ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके और वो इसको आसानी से पढ़ सकें, आसानी से समझ सकें, कहीं कोई किसी प्रकार की समस्या ना हो किसी भी सेमेस्टर में। तो ये आपका जो पूरा पैटर्न है, पूरा क्वेश्चन पेपर है, ये खत्म हो गया। ये इसके बाद मैं एक वीडियो और लेके आऊंगा जिसमें मैं दूसरा पैटर्न बताऊंगा, जिसमें हो सकता है कि पांच drawing हो, तो उसके लिए भी आप लोग तैयार रहिएगा। उससे पहले आप ये जो पेपर है इसको अपने से सॉल्व करेंगे, स्क्रीनशॉट करके और सॉल्व कर लेंगे, और सॉल्व करके और मुझे कमेंट करके बताएंगे कि कितने लोगों ने कितने क्वेश्चंस को सॉल्व किया है। तो आइए यहाँ पे वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you. और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे तथा बेल आइकन को प्रेस कर देंगे। Thank you.